अपने सब के अभिनंदन करिये मन पर विराजमान सभी वरिष्ट महानुभाव और विशाल संख्या में हमें आशिरवाद देने आये हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों मैं इस तरब देख रहा हूँ पूरा हुजूम का हुजूम अभी आ रहा है अब जरा में आपको सवाल पूछना चाहता हूँ ये चुनाव सभा है कि विजे सभा है आपने कमाल करके रख दिया आज आज जमोई की इस खुपसुरत धर्ती पर उम्रा ये जन सहलाब बता रहा है जन्ता का मूड क्या है जुमर से बीजे पी और एंडिये के पश्मे उठी ये हुंकार बिहार के साथ ही पूरे देश में गुंज रही है जमोई, नवादा, मुंगेद, बांका के साथ साथ बिहार की सारी चालिस सिटें एंडिये के खाते में देने का आप बिहार वास्यों का निर्धार मैं इस निर्धार को नमन करता हूँ और इसलिए पूरा बिहार कह रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों मैं जब भी आपके बीच आया हूँ आपने मुझे भरपूर प्यार दिया है अपनापन दिया है लेकिन आज इस मंच से एक कमी हम सब को महसूस हो रही है हमारे लिए ये पहला ऐसा चुनाव है जब बिहार के बेटे दलीतों वंचितों के प्रिय और मेरे परम मित्र पज्म विभूशन से सम्माणित राम विलाज पासवान जी हमारे बीच नहीं है मुझे संतोस है कि राम विलाज जी के विचार को मेरा छोटा भाई भाई चिराग पासवान पूरी गंबीरता से आगे बढ़ा रहे है उन्नीस अप्रिल को आप एंडिये को जो समर्थन देंगे आप भाई अरूर भारती जी को जो एक एक वोट देंगे वो राम विलाज जी के संकल्पों को मजबूती देगा साथियों बिहार की धर्ती पुरे देश को दिशा दिखाने वाली रही है बिहार की इस धर्ती ने आज़ादी की लड़ाई में और स्वतंत्र भारत की नीव मजबूत करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाई है लेकिन दुर्भाग्य से बिहार के सामर्त के साथ आज़ादी के बाद पांच छब पीडियों के साथ यहाँ न्याय नहीं हो पाया बिहार को एंडिये गत्बंदरन बहुती परिश्रम से एक बड़े दल दल से बहार निकाल कर लाया है हमारे नितीस बाबो की इसमें बहुत बड़ी भूमी का रही है अब समय आ गया है कि बिहार और तेज गती से विकास करें इसलिए दोहजार चौबिस का चुनाव बिहार और भारत के भविश के लिए बहुत निरनायक है यह चुनाव बिख्सीत बिहार के सपनों को पूरा करने का चुनाव है यह चुनाव बिख्सीत भारत के संकल्प को मजबुस करने का चुनाव है आज एक और कॉंग्रेस और आरजेडी जैसी पार्टिया है जिन्होंने अपनी सरकार के समय पूरी दुनिया में देश का नाम खराब किया था दूसरी और बीजेपी और एंडिये है जिसका एक ही लक्ष है बिख्सीत भारत का अन्दिरमाण खुशहाल बिहार का अन्दिरमाण आप याद करिए दस साल पहले दुनिया में भारत को लेकर क्या राय होती थी कॉंग्रेस के राजबे भारत को कमजोर और गरीब देश माना जाता था छोटे छोटे देश आज जो आटे के लिए तरस रहे हैं उनके आतन की हम पर हमला करके चले जाते थे और तब की कॉंग्रेस दूसरे देशों के पास शिकायत लेकर जाती थी मोदी ने कहा ऐसे नहीं चलेगा भारत वही महान पाटली पुत्र और मगद वाला भारत है आज का भारत गर में गुश कर मारता है आज का भारत दुनिया को दिशा दिखाता है अब दुनिया देख रही है कि केवल दस वर्षों में भारत की साख और भारत की हैसियत आज कैसे बड़ी है आज भारत दुनिया की पाँचवी सबसे बड़ी अर्थेववस्ता बन चुका है चंद्रमा के जिस कौने पर कोई नहीं पहुँचा था वहां हमारा चंद्रयान हमारा तिरंगा पहुचा है भारत जब जी ट्वेंटी की मिटिंग करता है तो उसकी चर्चा भी पूरे विश्व में होती है ये किसने किया ये किसने किया ये किसने किया जी नहीं आपका जबाब गलत है ये मोदिले नहीं ये आपने किया है आपके एक वोट ने किया है आपके वोट की वो ताकत थी जिसके कारण ये सब संबव हुआ है और इसलिए इस सफलता के हकदार अगर कोई है तो आप मेरे प्यारे देश वासी है साथियों आज देश कैसे बदल रहा है बिहार खुद इसका साक्षी है और बिहार कैसे बदल रहा है इसका उदारां जमुई मैं भी देख सकते है आप याद करिए हमारा ये जमुई आरजेडी और कॉंग्रेस के काले दौर में यहां क्या हालत होते थे जमुई की पहचान कैसी बना जी थी इन लोगों ने जमुई आरजेडी के जंगल राज का कितना बड़ा भुक्त भोगी होता था जमुई की पहचान नकसलवाद से होती थी सरकार की योजनाएं यहां पहुँचने ही नहीं दी जाती थी नकसली यहां सडके नहीं बनने देते थे इसका नुक्षान यहां के गरीब मजदूर और किसान को होता था लेकिन आज वही जमुई विकास के हाइवे पर तेज रप्तार पकड़ रहा है नकसलवाद दम तोड़ चुका है जो लोग नकसलवाद के रास्ते पर भटक गए थे उन्हें हमारी सरकार ने मुख्य धारा से जोड़ा है उनके परिवारों को पुरा सयोग दिया अब इस इलाके से एक्सप्रेस वे निकलेगा मेडिकल कॉलेज भी खुल गया है अब जमुई के एक और देवगर से हवाई जाज की सेवाई शुरू हो गई है तो दूसरी और गया एरपोर्ड के विस्तार की तैयारी भी चल दही है इस इलाके में इतनी प्राक्रुतिक सुन्दरता है हमारा प्रयाफ है कि देवगर और गयाजी आने वाले लोग यहां भी आकर के जाएं पूरे बिहार में रोड इंफ्रास्टेक्टर के लिए हमारी सरकार करीब एक लाग करोड रुपे खर्च कर रही है इन सारे प्रयासों से यहां रोजगार और स्वरोजगार इसके अनेक आउसर बन रहे है भाईजों और भेनों आपको एक बात और कभी भी भूलने नहीं है हमेशा हमेशा याद रख लिए याद रखिए और कोई भी गरीम मा का बेटा इसको भूल नहीं सकता है कोई भी किसान का बेटा भूल नहीं सकता है कोई भी आशा अपेक्षा के लेकर गे जीने वाला नवजवान महनत करके आगे आया हुआ नवजवान उस बात को कभी भूल नहीं सकता याद किजिए रेलवे में भर्ती के नाम पर जो लोग गरीब युवाओं से जमीन लिखवाले वो बिहार के युवाओं का कभी भला नहीं कर सकते रेल मंत्री हमारे नितिस बाबू भी थे आज तक कोई शिकायत नहीं है इनितिस बाबू के खिलाब और इन लोगों ने गरीबों की जमीन छेल लिख गमन या गड़वंदन वालों के समय में केवल खस्ता हाले ट्रेने चलती थी लेकिन अब पूरे देश की तरह ही बिहार के लोग भी बंदे भारत ट्रेन में सफर कर रहे हैं और जल्द ही ये ट्रेने देश के हर रूट पर दोड़ती नजर आएगे जमुई के पुराने रेल्वे स्टेशन की जो हालत है वो तो आप भली भाती जानते हैं अब जमुई का रेल्वे स्टेशन भी आदोनिक बन रहा है कुछ महिने पहले जम नए रेल्वे स्टेशन की तस्वीर दिखाई गई थी तो सब जगा उसकी चर्चा हुई थी वो दिन दूर नहीं जब बिहार के बड़े रेल्वे स्टेशन भी एरपोर्ट की तरह सुविधा युक्त होंगे साथियों अभी नितिश बाबु बता रहे थे कितने सारे काम हुए बैचिराज बता रहे थे कितने सारे काम हुए हमारे समराज जी बता रहे थे कितने सारे काम हुए और मैं भी इतने सारे काम बता सकता हूँ शायद रात भर मिटिंग चलानी पड़े लेकिन उसके बावजूद भी भाई यो भेनों ये मोदी है मोदी की कुछ सोची अलग है ये इतने सारे कामों की सुची बताई जाती है न ये दस साल में जो हुआ वो तो सिर्फ ट्रेलर है ट्रेलर अभी तो बहुत कुछ करना है अभी तो हमें देश को बिहार को बहुत आगे लेकर के जाना है आप मेरे साथ सहमत है सहमत है सहमत है और आगे जाना है ना बहुत आगे बढ़ना है ना बिहार को भी बढ़ाना है ना हिंदुस्तान को भी बढ़ाना है ना साथियों ये मोदी गरीबी के ताप को सहकर यहां पहुचा है इसलिए हर गरीब के सपने का महत्वा मोदी भली भाती जानता है उसको जीने का प्रयास करता है और इसलिए बिहार के मेरे नौजवान बिहार के मेरी माता ये बैने बिहार के हर बुजूर्ग मेरे शब्द लिख करके रखिये और ये मोदी की गारंटी है आपका सपना आपका सपना ही मेरा संकल्प है इसलिए केंद्र सरकार ने गरीब कल्यान को सरवोच्च प्रात्विक्ता दिये केंद्र सरकार के प्रयास से यहां बिहार में गरीबों को 37 लाग पक्के घर मिले है आज बिहार के करीब नव करोड जरुरत मंदों को मुप्त राशन मिल रहा है और मोदी की गरंटी है अगले पांच साल भी मिलता रहेगा बिहार में 84 लाग से जादा आश्मान काड भी बने है इसलिए ही मैं कहता हूँ जब नियत सही जब नियत सही तो नतीजे सही साथियों बीजेपी सरकार इंसानों की सेवा तो कर ही रहा है हमने पशुधन की भी उतनी ही रक्षा करने का तैक किया कि हिंद्र सरकार ने बिहार के करीब दो करोड पशुओं को खुर्पका मुपका जैसी बिमारियों से बचाने के लिए मुप्त में टीका करन का अभियान चलाया है आपको कोविड के समय मुप्त में जो मोदी ने टीका दिया वो तो याद है मोदी पशुओं को भी टीका मुप्त में लगा रहा है पहले गरीबों का जो पैसा बीच में ही लूट लिया जाता था अब वो सीधे आपके खाते में पहुंच रहा है आज बिहार के पच्चासी लाज से जादा किसानों को पी-एम किसान सम्मान निदी का लाब मिल रहा है यहाँ जमूई में ही किसानों को इस योजना के तहर आठ सो पचास करोड रुपिये से अधिर सीधे उनके बैंक खाते में पहुंचे है आप मुझे बताईए साथियो एक गमनिया गड़बंदन वालों की सरकार होती तो आपके बैंक खाते में शीधे पैसे भेजने वाली व्यवस्था बनती क्या हो सकता क्या RJD Congress आपके हके सारे पैसे भी लूट लेते और आपसे साइन भी करा लेते किया पैसा मिल गया है साथियो आज देश के सारे प्रस्टाचारी जो हमेशा एक दूसरे से लड़ते से एक दूसरे पर प्रस्टाचार के आरोब लगाते से एक दूसरे को जेल में बंद करने की मांग कर रहे से अब वो सम मिलकर मोदी आया ब्रस्टाचारी कान खोल करके सुन ले ये मोदी नहीं आया एक सो चालिस करोड़ देश वाजियों का ब्रस्टाचारी के पती गुश्टा निकल करके आया है और इसलिए ये मोदी के खिलाब अनाप छनाप पता निक क्या क्या बोलते है साथियों मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ मोदी कहता है ब्रस्टाचार हटाओ वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ आप मुझे पताईए ब्रस्टाचार हटना चाहिए कि नहीं हटना चाहिए इस देश से ब्रस्टाचार जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए हर स्तर पर से ब्रस्टाचार जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए जिनोंने लूटा है उन्होंने लोटाना पड़ेगा अगे नहीं पड़ेगा साथियों ये कौन लोग है जो ब्रस्टा अचार के खिलाब इतने बड़ाई लड़ाई का जिरूत कर रहे हैं आप देखिए एक तरव एंडिये सरकार है जो नए उद्ध्योग लगाने की बात करती है दूसरी वार ये लोग है जिर की पहचान अपहरण उद्ध्योग की रही है एक तरव एंडिये सरकार है जो सोलर पावर और एलिडी लाइट की बात करती है दूसरी वार एक गमंडिया गटबंदन वाले लोग बिहार को लालतेन यूग में रखना चाहते हैं हम नतीस्टी के सहयोग से बिहार में हाईवे वर एक्सप्रिस वे बना रहे हैं जब कि आरजेडी ने बिहार को गड़े और खाई में धकेल दिया था एंडिये सरकार गरीबों की उनकी जमीन का प्रॉपर्टी कार दे रही है जब कि आरजेडी के लोग गरीबों की जमीनों पर कबजा करते हैं हम महिलाओं को सुरच्छा की गारंटी देते हैं बेटियों को नए आउसर देते हैं जब कि आरजेडी के लोग जंगल राज में बेटियों को सडकों से उठा लिया जाता था साथियों हमारी सरकार में राम मंदिर का पांचो वर्थ पुराना सपना पूरा हुआ जब कि यही आरजेडी कॉंग्रेस ने राम मंदिर ना मने इसके लिए पूरी ताकत लगा दीजिए आज भी यह लोग राम मंदिर का उपहास उडाते हैं अपमान करते हैं साथियों कॉंग्रेस हो या आरजेडी इन्होंने हर मोके पर बिहार और बिहारी गवरों का अपमान किया है यही कॉंग्रेस और आरजेडी की जिसने करपुरी ठाकुर का अपमान किया था अभी कुछी समय पहले हमारी सरकार ने बिहार के गवरों करपुरी ठाकुर को भारत रत्न दिया तब भी इन लोगों ने उसका विरोध किया इनी लोगों ने रामनाथ कोविजी को राश्पती बनाने का विरोध किया कॉंग्रेस वर आरजेडी ने आदिवाची महला द्रवपदी मुर्मुई जी को राश्पती का चुनाव हराने के लिए पूरी ताकर लगा दे थी 19 अपरिल को आपको इन गरीब विरोधी लोगों को अपने वोर्ट से हराना है चून चून करके इनको साफ करना है करेंगे गर गर जाएंगे